हेलो व्यूवर्स, आप सभी का आसाम जी के चैनल में स्वागत है और एक एक्साइटिंग लेसन के साथ जो एमसीक्यूज बेस्ड है। मेनली मैं इसमें geography के क्वेश्चंस को लूँगा और काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिवली आपको सब पॉइंट्स को एक्सप्लेन करूँगा। ये सिर्फ एक दो क्वेश्चंस तक सीमित नहीं होगा, आपको बहुत डीप नॉलेज मिलेगा हर क्वेश्चंस में, ये मेरा गारंटीड है। और ये क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से लिए गए हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। So let's start today's session. So जो आज का पहला क्वेश्चन है, which planet looks reddish in the night sky. So आप ऑप्शंस को एक बार देख लो, किस प्लैनेट को, जो कौन सा ऐसा प्लैनेट है जो रेड कलर का दिखाई देता है स्काई पे। तो ऑप्शन नंबर वन है मरकरी, ऑप्शन नंबर टू है मार्स, ऑप्शन नंबर थ्री है जुपिटर, ऑप्शन नंबर फोर है सैटर्न। सो इसका आंसर बेसिकली होगा बी मार्स, मार्स होगा। ओके, सो यहाँ मार्स ऑप्शन होगा जो रेडिश प्लैनेट है। और यहाँ मैं और एक बात बताऊँ, सबसे लार्जेस्ट प्लैनेट होता है जुपिटर, जुपिटर सबसे लार्जेस्ट प्लैनेट है। और जो सबसे ज़्यादा जो सन के नियरेस्ट प्लैनेट है वो है मरकरी, मरकरी सबसे नियरेस्ट प्लैनेट है। और सबसे ज़्यादा नेचुरल सैटेलाइट किसका है? वो सैटर्न का है। सैटर्न का सबसे ज़्यादा नेचुरल सैटेलाइट है। पहले ये जुपिटर के पास था, अब ये सैटर्न के पास है। सैटर्न के पास नेचुरल सैटेलाइट 82 है और जुपिटर के पास 79 है। सो नेचुरल सैटेलाइट मतलब क्या होता है, जो हमारा अर्थ है वो रिवॉल्व करता है सन के अराउंड, और जो सैटेलाइट जो होता है नेचुरल सैटेलाइट वो क्या करता है, वो क्या करता है हमारा पृथ्वी के अराउंड रिवॉल्व करता है एक फिक्स्ड ऑर्बिट में। सो, <coughs> उसे कहते हैं नेचुरल सैटेलाइट। सो हमारा अर्थ का नेचुरल सैटेलाइट क्या है? मून। सो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो या ये मैं और आपको एक्सप्लेन करना चाहूँगा चीज़, ये हमारा कंप्लीट SOLARSYSTEM है। सो ये SOLARSYSTEM है जिसके सेंटर पे है सन, सन सेंटर पे है और उसके अराउंड सभी प्लैनेट रिवॉल्व करते हैं। सो मैं हर प्लैनेट के बारे में आपको कुछ कुछ फैक्ट्स बताता रहूँगा, बताता जाऊँगा, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये डायरेक्टली एग्जामिनेशन में आपसे श्योर पूछा जाएगा। एक क्वेश्चन आया था जो ग्रीन प्लैनेट हम किसे कहते हैं, ग्रीन प्लैनेट, तो आप ये याद रखिएगा ये नेपच्यून को ग्रीन प्लैनेट कहा जाता है, नेपच्यून को।
ग्रीन प्लैनेट। और सबसे नियरेस्ट तो मरकरी आप देख पा रहे हो, सेकंड नंबर पे है वीनस, थर्ड पे है अर्थ, फोर्थ पे है मार्स, उसके बाद है जुपिटर, उसके बाद सैटर्न, उसके बाद यूरेनस, उसके बाद नेपच्यून। पहले नाइन प्लैनेट्स थे, उसके बाद क्या किया गया, 2006 में प्लूटो को प्लैनेट से हटा के ड्वार्फ प्लैनेट बना दिया गया। किसने बनाया? इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन की 2006 में बनाया और इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन का हेडक्वार्टर पेरिस में है। <coughs> और और एक बात बताता हूँ, ये जो चार प्लैनेट है शुरू के, मा मरकरी, वीनस, अर्थ एंड ये ये चार प्लैनेट है, इन्हें इनर प्लैनेट कहा जाता है और इनका डेंसिटी काफ़ी ज़्यादा होता है, ये आउटर प्लैनेट से ज़्यादा होता है। और ये जो वीनस है, वीनस पे मेनली फोकस कीजिएगा। वीनस वीनस काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लैनेट है क्योंकि वीनस को हम क्या बोलते हैं, पहला टर्म बोलते हैं इसे earth like, earth like planet, similarities होती है अर्थ की जैसे। और सेकंड इसका पॉइंट है important point, Venus is the hottest planet among the solar system और इसे मॉर्निंग स्टार या इवनिंग स्टार्स भी कहा जाता है। सो ये फैक्ट्स रहे। और उसके बाद ये जो आउटर प्लैनेट है सभी के पास रिंग होता है, सैटर्न जैसा, जुपिटर के पास भी रिंग है, दिखाई नहीं देता लेकिन है, सैटर्न के पास भी है, यूरेनस के पास भी है, नेपच्यून के पास भी है। और, और एक इम्पोर्टेंट पॉइंट, जो, जो हमारा पृथ्वी है वो रोटेट करता है west to west to east direction में, लेकिन दो प्लैनेट ऐसे हैं जो रोटेट करते हैं ईस्ट टू वेस्ट। सो इनका नाम है, दो नाम है, दो प्लैनेट ऐसे हैं जो रोटेट करते हैं ईस्ट टू वेस्ट, एक है ये वीनस और दूसरा है यूरेनस। सो इसका याद रखने का तरीका यह है, या तो आप यूवी लाइट को याद रखिए, यू से यूरेनस, वी से वीनस, ऐसे भी याद रख सकते हैं। नहीं तो ये दोनों का जो नाम में जब हम जब पढ़ते हैं, दोनों के नाम के लास्ट में नस आता है, नस नस आता है, इससे भी आप रिकॉल कर पाओगे। सो ये फैक्ट्स रहे। और जो यहाँ और एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स मैं बता रहा हूँ, ऐसे दो प्लैनेट है जिसके कोई नेचुरल सैटेलाइट नहीं है। That means जैसे अर्थ का एक नेचुरल सैटेलाइट होता है मून, इनके पास इनका अपना सैटेलाइट नहीं होता है। ये दो प्लैनेट हैं, मरकरी और वीनस, ये दोनों का अपना सैटेलाइट नहीं है, ये याद रखिएगा। और मार्स का जो नेचुरल सैटेलाइट है दो है, उसके बाद अर्थ का एक है, तो ऐसे। तो अब बढ़ते हैं, नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। सो, मैंने जो अभी एक्सप्लेन किया था सब यहाँ लिखा हुआ है, जैसे earth twin, hottest planet, morning star, evening star, सब वीनस को कहते हैं। मार्स को रेड प्लैनेट कहते हैं। उसके बाद जो Mars and Venus don't have natural satellite, ये मैंने अभी कहा था। और एक मैं पिछले स्लाइड में जाता हूँ तो आपको अच्छा से क्लियर होगा। ये जो फोर्थ पॉइंट है, क्या था फोर्थ पॉइंट? जो एस्टेरॉयड बेल्ट, एक, एक, एक चीज़ होता है एस्टेरॉयड बेल्ट कहते हैं। एस्टेरॉयड बेल्ट मेनली मिलता है इस सेक्शन में। इस सेक्शन में एस्टेरॉयड बेल्ट देखा जाता है। यहाँ एस्टेरॉयड बेल्ट क्या होता है? हेवनली अर्थ लाइक बॉडीज होती है जो रोटेट करती रहती है, इसे एस्टेरॉयड बेल्ट कहते हैं। और यहाँ होता है कुइपर बेल्ट। और ये किस दो प्लानट के बीच होता है ये याद रखिए, एग्जाम में पूछा जाता है। ये, ये दो प्लानट जुपिटर और मार्स के बीच में होता है। और इसे याद रखने का एक तरीका क्या है, Michael Jackson, M J, Mars and Jupiter. So, so जो नेपच्यून है उसको ग्रीन प्लानट, नेपच्यून नहीं ये आपका था, या नेपच्यून को ग्रीन प्लानट कहते हैं। उसके बाद जो, जो अर्थ का शेप सर्कल नहीं होता है, ये एक जैसा होता है, ऐसे होता है, ऐसे, जिसे क्या बोलते हैं, जियोइड बोलते हैं, जियोइड। और जो मैंने और एक पॉइंट बताया था, जो वीनस और यूरेनस रिवॉल्व करते हैं, उल्टा रिवॉल्व करते हैं, ईस्ट टू वेस्ट करते हैं, जो आपको मैंने पहले ही बता दिया है। प्लूटो को वो एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने ड्वार्फ प्लैनेट घोषित कर दिया। और एक जो, जो इनकेस आपसे पूछा जा सकता है, मतलब सन के, सन से डिस्टेंस इंक्रीज, इंक्रीजिंग ऑर्डर में सजाने के लिए, तो आपको एक ट्रिक याद रखना पड़ेगा। जैसे, जैसे होता है क्या, पहला प्लैनेट क्या है मार्स, दूसरा क्या है वीनस, तीसरा है अर्थ, मार, अ, मर्क, पहला है मरकरी, सेकंड है वीनस, थर्ड है अर्थ, फोर्थ है मार्स, उसके बाद है जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपच्यून। ये क्या है, अकॉर्डिंगली डिस्टेंस के, डिस्टेंस सन से कितना दूर है उसके अकॉर्डिंगली अरेंज किया गया है। तो इसका, इसका, इसको याद रखने की एक ट्रिक क्या है, आप माई, माई से एम ले लीजिए, इसका मतलब क्या है मरकरी, we से वेरी से ले लीजिए वी, इसका मतलब क्या है एम यहाँ से लीजिए, यहाँ से वी लीजिए, ई से लीजिए ई से लीजिए अर्थ, एफिशिएंट से ई लीजिए, एम से लीजिए, मोम से लीजिए एम, उसे उसका वो डिनोट करेगा किसको, मार्स को। उसके बाद जस्ट से जे ले लीजिए, वो करेगा जुपिटर को। सर्व, सर्व से ले लीजिए आपका, सैटर्न को। अस से लीजिए यू का, वो सिंबलाइज करेगा आपका यूरेनस को। उसके बाद जो नट है उससे एन ले लीजिए, वो नेपच्यून को डेजिग्नेट सिंबलाइज करेगा। सो ये छोटा सा ट्रिक रहा, आप लोग अच्छे से इसको देख लीजिएगा, ये ट्रिक को यहाँ लिखा हुआ है तो आप अच्छे से रिलेट कर पाओगे। <coughs> और यहाँ जितना पॉइंट लिखा हुआ है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये डायरेक्ट एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है यहाँ ये पॉइंट से। सो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सो अगला क्वेश्चन है, which one of the following planets has the largest number of natural satellite और मून्स। ये मैंने थोड़ी देर आपको एक्सप्लेन किया था। <coughs> पहले नेचुरल सैटेलाइट सबसे ज़्यादा था इसका, जुपिटर का, लेकिन कुछ ही दिनों में यूएसए के साइंटिस्टों ने डिस्कवर किया चार न्यू सैटेलाइट्स, वो बढ़ गए सैटर्न के, और सैटर्न का अभी का नंबर कितना है एटी टू, जुपिटर का कितना है सेवेंटी नाइन। जुपिटर क्या है, लार्जेस्ट प्लानेट, लार्जेस्ट प्लानेट है। सैटर्न के पास रिंग है, जुपिटर के पास भी रिंग है। Venus hottest planet, earth like planets, इसको, इसको वीनस को कहा जाता है। सो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। I hope आप लोगों को ये समझ में आ रहा होगा, काफ़ी स्लोली मैं पढ़ा रहा हूँ ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो और कोई कन्फ्यूजन ना रहो। सो ये एक्सप्लेनेशन यहाँ लिखा गया है। और जो मार्स का जो नेचुरल सैटेलाइट है उसका नाम भी एग्जाम में पूछा जाता है। दो सैटेलाइट है मार्स के पास, एक का नाम है डिमोस, दूसरे का नाम है फोबोस। तो ये आप याद रखिएगा। सो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The earth rotates on its axis from, earth जो रोटेशन करता है किस, किस डायरेक्शन में करता है? Option number A north to west, option number B east to west, option number C south to north, option number D west to east. इस, इसका जब मैंने पहला स्लाइड में एक्सप्लेनेशन दे रहा था तब मैंने सभी पॉइंट्स को इंक्लूड किया था। I hope आप लोग टिक मार्क सही कर पा रहे होगे। ये, ये रिवॉल्व करता है कहाँ से? A west, west to east revolve करता है। लेकिन दो प्लानेट ऐसे हैं जो उल्टा करते हैं। क्या करते हैं वो? क्या करते हैं, ईस्ट टू वेस्ट रिवॉल्व करते हैं। वो क्या है? You we, याद रखिएगा, you we light क्या है? यू से यूरेनस, वी से वीनस, ये उल्टा रोटेट करते हैं। और रिवोल्यूशन जो होता है, रिवोल्यूशन के चलते वेदर चेंज होता है, वेदर या क्लाइमेट चेंज होता है। और रोटेशन के चलते क्या होता है, डे और नाइट होता है। ये भी पॉइंट याद रखिएगा। तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो ये आंसर है वेस्ट टू ईस्ट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सोलर एक्लिप्स ऑकर्स when, सूर्य जो ग्रहण लगता है वो कब होता है? ऑप्शन नंबर ए क्या है, जब अर्थ आ जाता है सन और मून के बीच, ऑप्शन नंबर ए है। ऑप्शन नंबर बी क्या बोल रहा है, moon at is at right angle to the earth. Option number C क्या है, moon comes between sun and earth. Okay, option number D क्या है, sun comes between moon and earth. एक बात आप पूरा अच्छे से मन में बैठा लो, सन अपना रोटेशन नहीं करता, सन अपने पोजीशन में फिक्स रहता है। तो आप क्या कर सकते हो, सन कभी आ ही नहीं सकता, तो आप इसको एलिमिनेट कर सकते हो डी ऑप्शन को। डी ऑप्शन तो होगा नहीं। सो बढ़ते हैं आंसर की तरफ। सो क्या होता है बेसिकली, क्या होता है, अर्थ, देखो आप देख पा रहे हो पिक्चर में, जो अर्थ होता है, अर्थ सन के चारों तरफ रिवॉल्व करता है, ये तो बात आपका फिक्स पता है। और सन है वो स्टेशनरी है, मतलब स्थिर है, वो मूव नहीं करता है। लेकिन अर्थ मूव कर रहा है सन के चारों तरफ, और जो मून है वो क्या कर रहा है, अर्थ के चारों तरफ रिवॉल्व कर रहा है। लेकिन जब सोलर इक्लिप्स होता है तब क्या होता है, जो सन और मून के बीच, सन और अर्थ के बीच आ जाता है मून, और उसकी जो परछाई होती है शैडो, वो क्या करती है, वो सन पे गिरती है, जिसके चलते हम काला सा धब्बा दिखाई देता है, और जिसे हम क्या कहते हैं, कॉमनली कहते हैं सोलर इक्लिप्स इंग्लिश में, और Hindi में कहते हैं सूर्य ग्रहण। सो अब बढ़ते हैं, I hope आप लोगों को काफ़ी क्लियर हुआ होगा ये पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन से। और सेकंड क्या होता है, लूनर एक्लिप्स। लूनर एक्लिप्स कब होता है, ये बात आप फिक्स पकड़ लो। सन तो सन क्या है, सन स्टेशनरी है, मतलब वो घूमता नहीं है, सन अपनी जगह फिक्स है। लेकिन क्या होता है, जो मून, जो अर्थ है, अर्थ जो मून जो है वो घूमते घूमते अर्थ के पीछे चला जाता है, और जो अर्थ की परछाई है वो क्या करती है, मून पे गिरने लगती है, और इसी को क्या कहते हैं, लूनर एक्लिप्स। सो तो आपको पोजीशन याद रखना पड़ेगा, जब, जब, जब सन के बीच में, सन के बीच में यदि मून आ जाता है, सन और अर्थ के बीच में मून आ जाता है, तो इसे कहते हैं सोलर इक्लिप्स।
और सन और मून के बीच यदि अर्थ आ जाता है तो उसे कहते हैं लूनर इक्लिप्स। तो ये आपको काफ़ी क्लियर हो गया होगा। I hope कोई आपका कोई डाउट यहाँ नहीं होगा। टाइम लगेगा लेकिन आप ये श्योर रखिए आप भूलोगे नहीं ये कॉन्सेप्ट, नहीं तो रटते रह जाओगे फिर भूल जाओगे। सो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Through which of the following countries does the equator pass? Equator किस कंट्री से पास होता है? ऑप्शन है A Peru, B Brazil, C Egypt, D Thailand. तो इसका आंसर है बी ब्राज़ील। ब्राज़ील से इक्वेटर पास होता है। मैं बताऊंगा इक्वेटर क्या है, सब मैं बताऊंगा, आपको धैर्य रखिए, कीप पेशेंस। सो ब्राज़ील से इक्वेटर पास होता है। सो ब्राज़ील से इक्वेटर पास होता है। उसके अलावा थर्टीन कंट्रीज ऐसे भी है जिनसे इक्वेटर पास होता है। ये थर्टीन कंट्री के नाम आपको याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं बता रहा हूँ सिर्फ आप जैसे इक्वाडोर है, कोलंबिया है, ब्राज़ील है, साओ टोमे प्रिंसिपे है, गैबोन है, रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो है, डेमोक्रेटिक है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो है, युगांडा, केनिया, सोमालिया और मालदीव। लेकिन आप दो कंट्री के नाम याद रखिएगा क्योंकि ये एशियन कंट्रीज है और ये पूछे जा सकते हैं क्योंकि ये न्यूज़ में भी रहते हैं, इंडोनेशिया और मालदीव्स। सो अब एक्सप्लेनेशन पे आता हूँ। <clears throat> जो ये हमारा अर्थ है, ये मेरी हमारी प्यारी धरती है। जो जीरो डिग्री, ये क्या होता है, ये जो लंबा लाइन होता है ना, लंबा ऐसे करके जो लाइन होता है, ऐसे करके जो लाइन होते हैं, इसे क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं लॉन्गिट्यूड। लंबा है लॉन्गिट्यूड। इससे क्या होता है, इससे टाइम पता किया जाता है, इससे टाइम पता किया जाता है कोई भी पार्टिकुलर प्लेस का। और जो ऐसी लाइनें हैं इन्हें क्या बोलते हैं, लैटिट्यूड। लैटिट्यूड मतलब लेटा हुआ लाइन है, ये अर्थ पे लेटा हुआ है। बेसिकली ऐसे अर्थ के ऊपर ऐसे कोई लाइन है नहीं, ये इमेजिनरी लाइन है। और क्या हुआ तो ये लैटि जो लैटिट्यूड है, लैटिट्यूड से हमें क्या पता चलता है, वेदर पता चलता है, किस कंट्री का वेदर कैसा है। सो ये आपका दो कंसेप्ट I hope clear हुआ होगा कि लैटिट्यूड होता है, ये जो ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है उसे लैटिट्यूड कहते हैं और जो वर्टिकल लाइन है उसे लॉन्गिट्यूड कहते हैं। सो जो लैटिट्यूड, जो जीरो डिग्री लैटिट्यूड है उसे क्या बोलते हैं, ये वाला लाइन, ये वाला जो लाइन है इसे क्या बोलते हैं, इक्वेटर। और जो twenty three degree, twenty three point, twenty three degree twenty six minute जो है उसे क्या बोलते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये वाला लाइन। और जो उसके नीचे है twenty three point, twenty three degree twenty six minute, ये साउथ में जो है उसे बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। और जो ऊपर जो है सबसे ऊपर वाला पोजीशन ये, इसे बोलते हैं नॉर्थ पोल, इसे बोलते हैं साउथ पोल। और उसके नीचे जो sixty six degree thirty four minutes इसे आर्टिक, आर्कटिक सर्कल बोलते हैं। और जो sixty six point, sixty six degree thirty four second जो है उसे क्या बोलते हैं, अंटार्कटिक। आप अंटार्कटिक तो नाम सुने ही होंगे तो आप रिलेट कर पाओगे नीचे वाला।
सो, ये कुछ बेसिक फैक्ट्स थे जो काफ़ी डिसाइडिंग होते हैं कंट्रीज़ के लोकेशन और समथिंग कुछ जानने के लिए। सो, एक बात क्या है, इनमें से जो तीनों लाइन, जो जैसे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इक्वेटर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, एक ही ऐसा जो कंटिनेंट है जिससे पास होती है वो क्या है? साउथ, नहीं नहीं साउथ नहीं, आई बेगर पार्डन, साउथ नहीं, ये अफ्रीकन, अफ्रीका, अफ्रीकन कंटिनेंट से तीनों लाइन पास होती है। देखो एक दो तीनों, तीनों लाइन पास होती है। और जो हमारा कंट्री से पास होता है ऐसा कौन सा लाइन है आप बता सकते हो? वो है tropic of Cancer. Tropic of Cancer, tropic of Cancer क्या करता है? हमारे कंट्री से पास होता है। उसके जो स्टेट्स हैं, किस किस स्टेट से पास होती है वो आप कमेंट सेक्शन में मुझे लिखोगे। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है किस किस स्टेट से वो जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो पास होती है। सो अब बढ़ते हैं यहाँ, यहाँ आप देख लो, यहाँ मैंने लिख ही दिया है किस किस कंट्री से पास होता है ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। पहला नंबर है गुजरात से पास होता है। आप देख रहे हैं ये लाइन, ये सीधा लाइन गया हुआ, ये सीधा लाइन गया हुआ है, ये गुजरात से पास होता है, गुजरात से। सेकंड क्या है? मध्य प्रदेश। थर्ड क्या है? छत्तीसगढ़। और आपका है झारखंड, उसके बाद है वेस्ट बंगाल, उसके बाद है आपका त्रिपुरा, उसके बाद है मिजोरम। ये स-, इन सबसे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये फैक्ट्स आप लोग याद रखिएगा। सो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। यहाँ देख पा रहे हो आप लोग, प्रैक्टिस के लिए इसको यूज़ कर सकते हो। सो आप, मैं यहाँ लिखने जा रहा हूँ, जैसे आप प्रैक्टिस करोगे, जैसे ये है भारत का कंट्री का जो मैप है, मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ, ये है जेके। सो ये आप लोग प्रैक्टिस खुद ही कर लीजिएगा ताकि आप प्लेसेस के नाम लगभग लिख पाओ। जैसे यह ये नॉर्थ ईस्ट रीजन है, ये आपका राजस्थान है, ये राजस्थान है, ये यूपी है, ये नेपाल है, ये गुजरात है, ये मध्य प्रदेश है, ये महाराष्ट्र है, ये है आपका, ये तेल-, तेलंगाना है, ये आंध्र प्रदेश है, ये बिहार है, ये झारखंड है, ये उड़ीसा है, ये वेस्ट बंगाल है, फिर से ये है आपका तमिलनाडु है, ये केरला है, ये कर्नाटका है। सो ऐसे करके आपको एटलीस्ट ये है, ये आपका हिमाचल हुआ, ये पंजाब हुआ, ये उत्तराखंड हुआ। सो ऐसे करके आपको एटलीस्ट मैप आपके ध्यान में रहना चाहिए। और जो ये जगह जो आप देख रहे हो, इस जगह में दूसरे मैप में ले जा रहा हूँ आपको ताकि और क्लियर सबको क्लियरिटी समझ आए। कुछ कुछ मैं फैक्ट्स आपको बता रहा हूँ यहाँ। जो तमिलनाडु और श्रीलंका के बीच एक नेरो स्ट्रिप है, ये वाला स्ट्रिप, ये वाटर बॉडी है, चैनल इसे बोलते हैं, स्ट्रेट बोलते हैं, स्ट्रेट, स्ट्रेट बोलते हैं, क्या बोलते हैं, स्ट्रेट बोलते हैं, स्ट्रेट बोलते हैं। स्ट्रेट मीन्स क्या होता है, ये दो बॉडीज़ को, मतलब दो लैंड बॉडीज़ को एक वाटर चैनल सेपरेट करती है, दो लैंड बॉडीज़ को बीच से गुजरती है, उसे क्या बोलते हैं, स्ट्रेट बोलते हैं। तो इसका नाम क्या है, ये एग्जाम में पूछा जाता है, इसका नाम है पाल्क स्ट्रेट, पाल्क स्ट्रेट बोलते हैं इसको। और क्या है आपका, और यहाँ तो आपको पता ही है, तो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट को ये तो पता ही होगा आपका, ये सब नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से। और आप एक काम ये भी कर सकते हो, ये असाइनमेंट या होमवर्क के तौर पे ये आप ये कर सकते हो कि आप इसको, इसके जितने कैपिटल हैं, कैपिटल को भी आप देख लीजिएगा, किस किस स्टेट्स का कैपिटल क्या क्या है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और मैं नदियों के बारे में दो, दो चीज़ बताना चाहता हूँ, दो बेसिकली इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्या है वो, क्या होता है मैं बता रहा हूँ आपको नदियों के बारे में। सो, नदी क्या है, दो नदी ऐसे इंपॉर्टेंट हैं जो इधर जाती है, इधर एक यहाँ है नर्मदा और एक है तापी। ये दो नदी ऐसी है जो अरेबियन सी में जाके गिरती है। दो है और भी है, लूनी है, लूनी इधर है, और उसके बाद लूनी है, नर्मदा है और तापी है। ये वेस्ट फॉलोइंग रिवर है। रिवर या तो वेस्ट में जाती है, अरेबियन सी में गिरती है या बे ऑफ बंगाल में गिरती है। लेकिन बेसिकली तीन रिवर ऐसे हैं, लूनी, नर्मदा और तापी, ये क्या करते हैं, अरेबियन सी में गिरते हैं। सो ये पॉइंट्स आप लोग याद रखिएगा। सो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए यहाँ मैप, मैप में मैंने दिखा लिया है कौन सा रिवर कहाँ जा रहा है। ये देखिए आप, नर्मदा यहाँ है, नर्मदा यहाँ है, उसके बाद आपका, उसके बाद तापी है यहाँ। ये जो ये, ये क्या है, वेस्ट फॉलोइंग रिवर है। उसके बाद महानदी है इस तरफ जो बे ऑफ बंगाल में गिर रही है। गोदावरी, कृष्णा, कावेरी। गोदावरी को क्या बोलते हैं, दक्षिण भारत की गंगा। और महानदी को क्या बोलते हैं, महानदी एक्चुअली उड़ीसा की सोरो है, ये बाढ़ बहुत ही लाती है। और सो आई होप आज का लेसन मैं यहीं कंक्लूड करता हूँ। आई होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे मेरा मोटिवेशन बना रहे। Thank you.